किसान भाइयों, ये किसी किसान का खेत है और इसमें पहला गन्ना था पेडी, उन्होंने जोत के गेहूँ बो दिए। हालांकि इनके पास अपना ट्रैक्टर नहीं है, इन्होंने सब काम किराए से करवाया। इसमें दो बार रोटावेटर चलवाया। देखो झुंडे का नाम निशान नहीं है पूरे खेत में। फिर कूड़ी कूड़ी का खाद डाला और फिर जुताई की एक बार रोटावेटर से, फिर गेहूँ बोई। तो भाइयों, दरअसल कुछ लोग जो हैं हमारे यहाँ बहुत कम मेहनत करते हैं खेतों में, तो उससे पैदावार घटती है। जैसा कि मैं उदाहरण के तौर पर बता रहा हूँ, ज्वार का खेत है, <clears throat> घास खड़ी है, पट खेत है बिल्कुल, उसकी पड़ेवा कर देंगे ऐसी पटकी और उसमें गेहूँ डाई बखेर के दो बार टीलर निकाल के मैडा मार देंगे, कहते हैं हो गया गेहूँ। इतना तो फ़ायदा, वो गिरेगा नहीं, क्योंकि वो जब जोर नहीं लगाओगे तो गिरेगा कैसे, उसकी पैदावार वही रहेगी दो ढाई कुंटल, एक नलिया ना ब्यांत करेगा। अगर उसी पट खेत को, ज्वार के खेत को मान लिया, जैसे ये चक्रोड़ है, ये पट खेत है, मैं उदाहरण के तौर पर बता रहा हूँ। <clears throat> जब हम चारा काटते हैं तो हमारा खेत ऐसा निकल जाता है पट बिल्कुल, और इसमें बहुत से लोग पलेवा करके ऐसी बखेर के दो बार जोत देते हैं, उनको मिट्टी में रल गया, तो ऐसा पैदावार नहीं होती। जो समझदार किसान है <coughs> वो क्या करते हैं, <coughs> ज्वार कटती रहेगी, पीछे पीछे जुताई होती रहेगी, बाद में पूरे खेत को दो तीन बार सूखा जोता जाएगा, मतलब उसके डले पाड़े जाएंगे खचवाए तरो, पूरी घास सूख जाएगी, तब उसकी पलेवा करेंगे। पलेवा जब आ जाएगी उस पर रगड़ा मारेंगे, फिर उसमें जो भी डालना है खाद वगैरह, अगर खाद भी नहीं डालना तो उसकी एक या दो बार जुताई करेंगे, चाहे टीलर से कर दो कोई दिक्कत नहीं है, दो बार जुताई करके दाब के फिर उस पर मैडा मार देंगे, इस तरह का बना देंगे। फिर उस पर बड़े शौक़ से डाई और गेहूँ मशीन से बोलो या बखेर के उसे बोएंगे। तो इस पट खेत की पैदावार में और इस तरह तैयार करके पैदावार में अंतर आता है जी बहुत ज़्यादा। जो हम बचा रहे हैं वो हमारा नुकसान हो जाता है, इसलिए लालच में ना पड़ें। और भी मैं दिखाता हूँ भाइयों, ये भी एक सैनी परिवार का खेत है। चारा था अगेता चारा इन्होंने काट के बस वो खुआया। फिर इसमें मूली और पालक था, मेथी भी थी शायद, इसमें क्यारे बारीक बारीक से बना के बो दिया और उसकी एक फसल लेके फिर उन्होंने तुरंत गेहूं बो दिए। तो पहले भी जुताई हुई, बाद में भी जुताई हुई। अब ये इधर कण खड़ा है।
और मैं अभी और दिखाता हूँ। अब देखिए ये छोटा सा क्यारा है, इसकी तैयारी बता रही है कि बहुत अच्छी तरह तैयार करके गेहूँ बोए गए। ये मुड्ढा जोत के जई बोदी गई पशुओं के लिए चारा। कुछ भाई जो हैं चक्की सफाई के लिए समय नहीं निकाल पाते, नौकर होते हुए भी नहीं कोशिश करते या समय नहीं है उनके पास, तो चक्की सफाई भी बहुत ज़रूरी होती है भाइयों। अब भाइयों जैसा ये है हमारा खेत, आपने इसकी सारी वीडियो देखी है। हमने इसकी पेडी काटी थी बरसी और लगभग अस्सी कुंटल का एवरेज इसकी पेडी का आ चुका। हालांकि लोग तो ज़्यादा ले रहे हैं, लेकिन हम तो वो बता रहे हैं जो जेन्युइन हुआ। अट्ठाईस इंच पे थी। अब अगर हम इसकी पत्ती फूंक के या हटा के ऐसे ही डाई और गेहूं बखेर के दो बार रोटावेटर काट के गेहूं बो जाते हैं तो गेहूं तो हो जाते, लेकिन जो हमारी गर्मियों की फसल है गेहूं वाली वो नहीं हो पाती। कुछ मेरे भाई कहते हैं कि ताऊ जी हमारे गेहूँ का एक अच्छा नहीं निकलता, जबकि हमारे यहाँ गेहूँ का एक सबसे अच्छा निकलता है, अस्सी नब्बे कुंटल तक पहुँच जाता है। इसके दो कारण हैं। एक तो हमने ये बात ध्यान रखनी है, गन्ने की फसल को एक साल का समय होना चाहिए। साल से ऊपर हो जाएगा तो ठीक है। अगर गेहूँ का एक हमने मई में बोया या अप्रैल में बोया और उसे हम जनवरी में काट दें तो वो पचास चालीस कुंटल पे अटक जाएगा, क्योंकि उसको समय नहीं मिल रहा। अब दूसरी बात यह है, हमें अगर इस खेत में चारा बोना होता तो हमें इतनी लागत की आवश्यकता नहीं पड़ती जैसे हमने इसमें गोबर की खाद डाली। इस गोबर की खाद का जो बेनिफिट है वो अगली फसल में मिलेगा। गेहूं तो ऐसे भी हो जाते बहुत बढ़िया, इतनी खाद वाद की ज़रूरत नहीं, बल्कि ज़्यादा खाद वाद डालने से तो वो गिर जाते हैं, गेहूं में नुकसान रहता है। कम लागत का गेहूं अच्छा होता है, लेकिन हमें अगली फसल का ध्यान रखना है और वो है हमारी गन्ने की फसल, क्योंकि यहाँ गन्ने का क्षेत्र है, चारों तरफ गन्ना ही गन्ना खड़ा भाइयों। तो इस गन्ने की फसल के लिए हमने अभी से तैयारी कर दी दिसंबर से ही। इसमें हमने दो बार रोटावेटर चलाया, सारा झुंडा काट दिया। इसके बाद में हमने इसमें तोता हल चलाया दो बार, एक फुट तक ज़मीन की रोड़ दी, जो पुराना झुंडा पुंडा था सब बाहर निकल गया। उसके बाद हमने प्रेस लगवाई कंप्यूटर मांझे से, मतलब लेवल कराया, वो कमी निकाल दी जो तीन साल तक आनी थी।
इसके बाद हमने प्रेस के बाद जब जब ज़मीन बैठ गई, हमने जुताई नहीं की, क्योंकि गहरी जुताई में हमारा ट्रैक्टर या कोई भी ट्रॉली लेकर खाद की नहीं पड़ता। इसलिए जैसी प्रेस लगी, ज़मीन बैठ गई, हमने पट में ही, ये सामने हमारी चकरोड़ में कूड़ी पड़ी है, वो जो लोडर था ट्रैक्टर पे लगा हुआ, उससे भरवा के कूड़ी यहाँ डाल दी। और काफ़ी खाद था आपने देखा, उसे फिर फैलाया गया। फैलाने के बाद में फिर उसमें रात को ही शाम हो गई थी अंधेरा, क्योंकि अगले दिन बबलू को कहीं जाना था। तो एक बार तो पहले रोटावेटर किया ताकि वो खाद जो था कट गया, वो जो मोटे मोटे ढिपसे थे सब मिट्टियाँ मिल गए। फिर इसमें गेहूँ डाई ऐसी बखेर दी खेत में, पहले डाई बखेरी, फिर गेहूँ बखेर दिए, फिर बाद में दो बार रोटावेटर फिर किया। तो भाइयों इतनी लागत लगाई। अब इससे क्या हुआ, हमारा खेत कम गया, मतलब बन गया बढ़िया। अब हम इस खेत से निश्चिंत हो गए। वो कैसे हुए मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हमें इसमें गेहूँ जैसे ही काटेंगे तो हम गेहूँ काटते ही तुरंत इसमें तीन दिन चार दिन के अंदर अंदर भूस उठा के गन्ना बो देंगे। गर्मी होती है बहुत तकड़ी भाई है, उस टाइम पे ना मज़दूर मिलता, क्योंकि साड़ी आती है उस टाइम फसल चलती है, और ना ही हमें टाइम होता गर्मी में खाद डालने का। तो कुछ भाई अब सोचते हैं यार गेहूँ लेट हो रही, चलो बाद में गेर देंगे, तो वो अब के चक्कर में फिर वो बाद में नहीं गिर पाता, इसलिए दिक्कत आती है ना उस टाइम प्रेस लगवाती, बहुत से लोग लगवाते हैं। तो उसमें क्या होता है, हमारा गन्ना जो बाद में खाद और प्रेस लगवाते हैं तो उनका गन्ना दस से पंद्रह दिन लेट हो जाता है। और उस दस पंद्रह दिन लेट की जो हकनेस है ना, मान लिया हमने अप्रैल के लास्ट में बो दिया, पंद्रह बीस तारीख को अप्रैल को हमारा गेहूँ उठा, हमने झाड़ पैड़ करके वो अट्ठाईस सत्ताईस अप्रैल लो अपना गन्ना बो दिया। अगली पार्टी बोरी है उसे दस या पंद्रह मई तक, तो मई वाला ना फिर जून आ गया, आठ जुलाई तक बारिश आ जा, तो भाई अब उसे मौका नहीं मिलता जमने का, उसके कारण जो है वो गन्ना उनका बेकार हो जाता है। मतलब बेकार क्या होता है, पैदावार घट जाती है। और पैदावार अगर दस कुंटल बीघे की घट गई तो समझ लो जो हमने गेहूँ बोए थे वे बेकार है, इससे तो गेहूँ ना बोते वैसे रख लेते, और फागण का गन्ना बोते वो ज़्यादा बढ़िया था। तो अगर हमें फसल <coughs> फसल चक्र बनाना है तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमें कौन सी फसल कौन से समय पर बो देनी चाहिए और कितनी तैयारी करनी चाहिए। कुछ मेरे भाई एक बार हमारे गांव में, मैं नाम नहीं लेता, <clears throat> किसी डॉक्टर ने बता दिया जो कृषि विशेषज्ञ थे, वो आए यहाँ गांव में प्रधान के मीटिंग हुई, उन्होंने कहा ज़्यादा लागत की तेल फूंकने की आवश्यकता नहीं है और पट खेत में आप गेहूँ बोइए, जैसे पंजाब में ना वो धान के खेत में वो जीरो टिल से बो देते हैं, ऐसा बोइए, ऐसे फिर धान लगा दो, तो ऐसे ही आप गन्ना बो सकते हो। तो उन्होंने ऐसा करा, ज्वार के खेत थे, उनमें पट में ये पानी देखे असो जीख बो दिया, फिर उसमें गेहूँ बो दिए तो ना तो ढंग के गेहूँ हुई है, ना ढंग की ईख हुई। फिर क्या किया, अगली बार कुछ किसानों ने क्या किया, जैसे गेहूँ काटे, काटने के बाद तुरंत पानी दिया और चार दिन पीछे खेत जुताई आ गया तो ट्रैक्टर के लेजर से खूड़ निकलवा कर ऐसी गिल्ले से में तो खूड़ तो बहुत अच्छे खुल गए, उसमें पैंट का बीज बो दिया, गन्ना बड़े खुश हो गए, लेकिन उस गन्ने ने जोर नहीं लगा, गन्ना छिद्दा रहा, गन्ने की मोटाई अच्छी थी, लेकिन पैदावार कम से कम पंद्रह से बीस कुंटल प्रति बीघा घटी, क्योंकि वो खेत कमाए नहीं गया। धरती कमाई मांगती है, फसल कमाई मांगती है। ऐसा नहीं है कि आपने बीज बखेर दिया चलो हो जाएगा। तो भाइयों, जो मेरा कहने का मतलब ये था, अगर आप खेती कर रहे हो या तो किराए से कराओ या अपने यंत्र रखो, मेहनत करोगे तो कुछ मिलेगा, वरना लाभ नहीं है। ये मत सोचो कि हम शहर से गांव में आ जा, कृषि प्रेम जाग जा और हम ऐसी किराए पे बीज बखेर देंगे और वैसे हो जाएगा और वैसे ही कट जाएगा और वैसे कोई काट के हमारे घरों गिर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो आप बाहर कर रहे हो उसे भी खो जाओ, खो दोगे और ना घर के रहोगे ना घाट के रहोगे। तो भाइयों, खेती करनी है तो हर बात समझो, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लागत है, बचता है लेकिन पता नहीं चलता ये पैसा अगले में। अब जैसा गन्ना गया, गन्ने का पेमेंट आया, हमने खाद लिया है, पंद्रह सौ का वो कट्टा आ गया, चौदह पंद्रह सौ ढाई का आ गया, तीन हज़ार का लगा दिया इसमें सबसे पहले। तो हिसाब नहीं लग, लगाता किसान, ना ना लिखता ना अपनी मजदूरी, बस लग रहा है तो रोटी मिल रही है, दाल रोटी, एक चक्र घूम रहा है। कोई नंबर दो का बिजनेस तो है नहीं कि किसान के आड़े में भी और घड़ी में भी नोट मिल जाएंगे। तो वे तो होते हैं भैया नंबर दो के काम बिजनेसमैन हो गए, किसान का तो दाल रोटी का काम हो जाए समय पे, यही बढ़िया है। और फसल चार आदमी को अच्छी दिखाई दे, ये भी एक शान की बात है। आपके चक की साफ़ सफाई हो, जैसे मैं कुतुबपुर गया था, वहाँ गुज्जर भाई हैं, वो झाड़ू लगाते हैं खेतों में, तो उनका नाम है इलाके में, बाईस देशों में वीडियो देख कर लोगों ने धन्यवाद दिया उन्हें। तो एक नाम ही तो है, सम्मान के लिए तो दुनिया भुक्की है। बस गलती यह है किसान को वो नहीं मिलता, <clears throat> पुरस्कार नहीं किया जाता। यानी गांव लेवल से ही गांव वाले अगर सम्मानित करें ना, भाई इस गांव, हमारे गांव में इसने ये किया, और प्रधान ही करे तो उसे प्रोत्साहन मिले, प्रोत्साहित किया जा, तो फिर एक लोगों में जोश आएगा, फिर हर किसान कोशिश करेगा आगे बढ़ने की। ये कमियां हैं, ये काम और होने चाहिए। ब्लॉक स्तर से हो, गांव प्रधान ही कर दे, इतना ही काफ़ी है। गांव में चारों तरफ घूम कर देखे भाई किसने अच्छी फसल है, किसका साफ सफाई है, तो एक मनादी हो भाई <clears throat> गांव की पाठशाला पे फलाने आदमी को सम्मानित किया जाएगा, उसने इतनी अच्छी फसल पैदावार की। तो ये है आज की वीडियो भाइयों, अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर भी कर देना। नमस्कार भाइयों, मेरा दूसरा चैनल सोमवीर सिंह पूनिया है और ये मैं kisan ki soch से डाल रहा हूँ। एक हमारा अंश पूनिया व्लॉग भी है, उसको भी ज़रूर देखना। नमस्कार।